भारत सरकार चुप क्यों बैठी है? नरेंद्र मोदी चुप क्यों बैठे हैं? कितनी बार ये डिफॉल्टर रहा अडानी, उसके बावजूद उसको हज़ारों करोड़ का लोन मिल जाता है। जो राजनीति के अंदर भारतीय जनता पार्टी के नेता है, नरेंद्र मोदी हो, अमित शाह हो, और ऐसे कौन लोग हैं जो उसको सपोर्ट कर कर उसको बचाने का काम कर रहे हैं। के खिलाफ जाँच होनी चाहिए, सीबीआई जाँच होनी चाहिए, ईडी की जाँच होनी चाहिए, और यहाँ तक कि उसके पासपोर्ट लेकर उस पर निगरानी रखनी चाहिए, क्योंकि आज की तारीख में वो बहुत बड़ा दोषी है। अगर मोदी के ऊपर कोई किसी ने डॉक्यूमेंट्री बना दी तो पूरे सोशल मीडिया से, यूट्यूब से, और उसके ऊपर बैन लगा दिया गया कि अगर किसी ने उसको शेयर भी किया तो उसके खिलाफ आप कार्रवाई करेंगे। तो सीधे तौर पर ये हिटलर शाही वाले अंदाज के अंदर सरकार चला रहे हैं। मतलब इनको कोई दोषी ना कहे, लेकिन ये सबको जाँच के कटघरे में खड़ा करना चाहते हैं। किसान एक साल से ज़्यादा धरने पे बैठे थे, तीन काले कानून उनके खिलाफ लेकर आए थे। किसको फ़ायदा पहुँचाने के लिए? अडानी को। अडानी को कैसे मालूम था कि सरकार ये तीन कानून लेकर आएगी, किसानों को बंदी बनाया जाएगा, गुलाम बनाया जाएगा, उनकी फसलों को गिरवी रखा जाएगा, उनके खेतों को गिरवी रखा जाएगा, लेकिन वो पहले से वहाँ पर अपने वेयर हाउसेज बनाने शुरू कर दिए थे उसने। सरकार नरेंद्र मोदी नहीं चला रहे, अडानी और अंबानी चला रहे हैं, अडानी और अंबानी चला रहे हैं। उनके हिसाब से कानून बनाए जा रहे हैं, उनके हिसाब से पूरी व्यवस्था बनाई जा रही है ताकि लूट खसोट मैक्सिमम की जा सके। अगर ईडी के केस, मतलब उन्होंने RAHUL GANDHI जी को तंग करने की कोशिश की, सोनिया गांधी जी को उन्होंने तंग करने की कोशिश की, विपक्ष की आवाज़ को दबाने का काम किया नरेंद्र मोदी ने और तमाम उनकी जाँच एजेंसीज ने, वो एजेंसीज चुप क्यों बैठी हैं? अडानी के पासपोर्ट को जब्त कर लेना चाहिए, क्योंकि पहले हम लोग ये देख चुके हैं, मेहुल चौकसी हो, नीरव मोदी हो, विजय माल्या हो, किस तरीके से देश की जनता का पैसा लूट कर वो विदेशों में बैठ गए। अंबानी ने अभी विदेश के अंदर अपनी अरबों की संपत्ति वहाँ पर बनाकर अपना घर वहाँ पर बना लिया। अडानी को का पासपोर्ट जब्त करना, उसके परिवार का पासपोर्ट जब्त करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वो देश की जनता का पैसा लूटकर, देश के बैंकों का पैसा लूटकर कहीं बाहर भाग गए तो देश की अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से ध्वस्त हो जाएगी।
सर, गौतम अडानी के खिलाफ रिपोर्ट है, लेकिन उनका जवाब यह है कि ये देश की अस्मिता पर हमला है, देश के ऊपर हमला है।
अडानी देश नहीं है, और अगर वो ये बोलता है कि देश अपने आप को देश मानता है, और अगर उसकी फर्जीवाड़े के ऊपर अगर कोई जाँच एजेंसी या कोई कंपनी उसकी रिपोर्ट निकाल कर देती है कि उसके किस तरीके से भ्रष्टाचार से लिप्त उसके तरीके थे अपनी दौलत को समेटने के, दौलत को बढ़ाने के, तो मैं समझता हूँ कि वो सीधे तौर पर ये भी कहना चाहता है, वो अपने आप को इतना बड़ा मानता है कि उसके ऊपर जो भारत सरकार का आशीर्वाद है, नरेंद्र मोदी का आशीर्वाद है, अमित शाह का आशीर्वाद है, जिसकी वजह से 2014 में जो व्यक्ति 623वें नंबर पर था अमीर लोगों की, अमीर बिजनेसमैन की लिस्ट के अंदर वो 2022 के अंदर दूसरे नंबर पे the most richest person of the world आ जाता है। तो इससे साफ जाहिर होता है कि वो उसके ऊपर कितना बड़ा आशीर्वाद इस भारत सरकार का रहा है। मैं दूसरे एंगल से अगर कहूँ कि अडानी अगर अपने आप को ये बोलते हैं कि उसके ऊपर अगर उसकी कंपनीज के ऊपर अगर किसी ने सवालिया निशान लगाया या उसके ऊपर कोई प्रश्न चिन्ह लगाया तो ये कहता है कि देश, ये भारत के ऊपर, उसकी अस्मिता के ऊपर ये आक्रमण है। आ, मैं इसको ऐसा कहना चाहूँगा कि अडानी एक साधारण बिजनेसमैन है। जांच ये होनी चाहिए कि इतनी जल्दी जब कोविड जैसे वक्त के अंदर जब पूरा देश, पूरा विश्व त्राही त्राही कर रहा था, सिर्फ एक बिजनेसमैन इतनी इतना बड़ा साम्राज्य, इतना बड़ा अपना बिजनेस का एम्पायर कैसे खड़ा कर लेता है। इसके पीछे सीधे तौर के ऊपर जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, नरेंद्र मोदी की सरकार है, उनकी पूरी तरीके से इन्वॉल्वमेंट है। और हमारे जो कांग्रेस पार्टी के लीडर हैं, जो आज की तारीख में भारत जोड़ो यात्रा के बाद में जिन्होंने एक बहुत बड़ा जन आंदोलन खड़ा किया, जन नायक के रूप में पूरे देश के अंदर स्थापित हुए हैं, वो हर बार ये बात कहते रहे हैं, जोर देकर कहते रहे हैं कि नरेंद्र मोदी पूरे देश के लोगों का, देश के बिजनेसमैन का, छोटे बड़े बिजनेसमैन का गला काट कर, उनसे बिजनेस छीन कर वो सिर्फ दो परिवारों को दे रहे हैं, अडानी को और अंबानी को, उनको बड़ा करने का काम कर रहे हैं, जो सरासर गलत है। देश की अस्मिता के ऊपर वहाँ पर अटैक नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। अगर नरेंद्र मोदी ये मानते हैं कि ये किसी तरीके से जो रिपोर्ट आई है और अडानी उसके अंदर एक दोषी साबित हो रहे हैं, तो जांच एजेंसी बैठानी चाहिए। अब ईडी, सीबीआई और जांच एजेंसीज क्या कर रही हैं? अगर हमारा नेशनल हेराल्ड जो हमारा अखबार था, उसका मात्र नब्बे करोड़ रुपए का एक मामला था, जो पूरी तरीके से हमारे हिसाब से पूरी तरीके से साफ सुथरा है, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने प्रश्न चिन्ह लगाकर ईडी के केस, मतलब उन्होंने RAHUL GANDHI जी को तंग करने की कोशिश की, सोनिया गांधी जी को उन्होंने तंग करने की कोशिश की, विपक्ष की आवाज़ को दबाने का काम किया नरेंद्र मोदी ने और तमाम उनकी जांच एजेंसीज ने। वो एजेंसीज चुप क्यों बैठी हैं? भारत सरकार चुप क्यों बैठी है? नरेंद्र मोदी चुप क्यों बैठे हैं? सवाल ये उठता है। ऐसे लोग जो देश के लोगों का 11 लाख करोड़ रुपया जो निवेश करने वाले भारत की जनता थी, उनका पैसा हजम कर लिया, उनके पैसे का नुकसान कर दिया। एलआईसी का एक बहुत बड़ा जो एक अमाउंट अठारह अठारह हज़ार करोड़ रुपया जो उसके अंदर उसका नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई कौन करेगा? जो हमारे नेशनलाइज्ड बैंक हैं, जैसे पीएनबी है, एसबीआई है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, ऐसे बैंक से उसने लोन लिया, वो लोन का जो अमाउंट है वो पब्लिक का पैसा है। भारत सरकार ने उसको फैसिलिटेट किया, उसको मदद की और मदद करके उनसे भाई अगर किसी कंपनी का सिबिल खराब हो जाता है किसी कंपनी की छवि खराब हो जाती है तो उसको लोन नहीं मिलता। लेकिन कितनी बार ये डिफॉल्टर रहा अडानी उसके बावजूद उसको हज़ारों करोड़ का लोन मिल जाता है। क्या इसके पीछे इसकी जाँच नहीं होनी चाहिए? मेरे हिसाब से जाँच इस बात की भी होनी चाहिए कौन लोग उसको पीछे से सपोर्ट कर रहे हैं कौन कौन जो राजनीति के अंदर भारतीय जनता पार्टी के नेता है नरेंद्र मोदी हो अमित शाह हो और ऐसे कौन लोग हैं जो उसको सपोर्ट कर कर उसको बचाने का काम कर रहे हैं। रेल उसको बेच दी एयरपोर्ट सारे बेच दिए जो हमारी देश की अस्मिता थी जिसके जिस जिन उपकरणों को कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने पिछले सत्तर साल में खड़ा किया था बनाया था उसको बेचने का काम नरेंद्र मोदी की सरकार कर रही है और उसका फ़ायदा सीधे तौर पर अडानी और अंबानी को मिल रहा है। तो जाँच तो इसके ऊपर भी होनी चाहिए। तो सिर्फ़ दो ही परिवार या कुछ परिवार जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनके पास में देश की आधी से ज़्यादा संपत्ति अगर उनके पास में है तो देश की इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ा खतरा है। हमें बिजनेस मैन से कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बिज़नेस कुछ ही लोगों के हाथ में रहे और बाकी छोटे बड़े बिजनेसमैन का गला काट दिया जाए हम उसके विरोध में हैं।
आपकी के पार्टी के एक नेता हैं जिग्नेश मेवाणी, वो भी ये कह रहे हैं कि गौतम अडानी का जो है पासपोर्ट जब्त कर लेना चाहिए और उसके साथ उनके परिवार का भी, और ऐसे बयान आ रहे हैं। क्या ये थोड़ी ज्यादती नहीं लगती है आपको कि चलिए गौतम अडानी के ऊपर केस है लेकिन उनके परिवार के ऊपर भी ये बात तो ठीक नहीं है ना?
मैं इस बात से सहमत हूँ बिल्कुल। जो हमारे साथी लोगों ने कहा है और कुछ सिविल सोसाइटी के लोग भी ये बात कर रहे हैं कि अडानी के पासपोर्ट को जब्त कर लेना चाहिए क्योंकि पहले हम लोग ये देख चुके हैं मेहुल चौकसी हो नीरव मोदी हो विजय माल्या हो किस तरीके से देश की जनता का पैसा लूट कर वो विदेशों में बैठ गए। अंबानी ने अभी विदेश के अंदर अपनी अरबों की संपत्ति वहाँ पर बनाकर अपना घर वहाँ पर बना लिया। अडानी को का पासपोर्ट जब्त करना उसके परिवार का पासपोर्ट जब्त करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वो देश की जनता का पैसा लूटकर देश के बैंकों का पैसा लूटकर कहीं बाहर भाग गए तो देश की अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से ध्वस्त हो जाएगी। तो मैं इस बात का समर्थक हूँ कि बिल्कुल उनके खिलाफ जाँच होनी चाहिए सीबीआई जाँच होनी चाहिए ईडी की जाँच होनी चाहिए और यहाँ तक कि उसके पासपोर्ट लेकर उस पर निगरानी रखनी चाहिए क्योंकि आज की तारीख में वो बहुत बड़ा दोषी है।
हिंडनबर्ग है, उसके ऊपर भी काफी इल्जाम लग रहे हैं कि वो एक शॉर्ट सेलिंग कंपनी है, उन लोगों पे पैसा लगाती है जिसका स्टॉक डूब रहा हो। तो ये कहा जा रहा है कि दो साल की जो प्रिपरेशन है वो इसीलिए की गई थी कि किसी तरह से अडानी का स्टॉक गिरा दिया जाए और हिंडनबर्ग उससे पैसा कमा ले। ये भी तो लॉजिकल साउंड करता है ना सर?
देखिए जाँच एजेंसी बैठाएँ आप अगर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट गलत है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए उसको एक्सपोज किया जाए और वो बात अगर उनकी रिपोर्ट जायज़ है और अडानी दोषी पाया जाता है जो मेरे हिसाब से और बहुत सारे समझदार लोगों के हिसाब से वो दोषी है तो उसके खिलाफ जाँच की जाए। जाँच होनी चाहिए और जाँच के अंदर अगर जो हिंडनबर्ग अगर दोषी पाया जाता है उसकी रिपोर्ट दोषी पाई जाती है तो उसके खिलाफ कार्रवाई करो। लोगों को बताओ कि गलत है। कोई शब्द ही नहीं बोल रही सरकार कुछ कोई एजेंसी सवाल नहीं उठा रही उसके पकड़ा धकड़ी नहीं कर रही जाँच की एजेंसीज उसके पीछे नहीं लग रही तो समझ में आता है कि वो किसका हाथ है उसके पीछे। अभी नरेंद्र मोदी के ऊपर BBC ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई, मतलब कितना बड़ा उन्होंने हवा बना दिया।
डॉक्यूमेंट। हम्म।
भाई अगर आप, वो सिर्फ एक फिल्म है, डॉक्यूमेंट्री है, आप उसको देखिए।
हम्म।
आप कश्मीर फाइल्स बनाते हैं, सच या झूठ चलता है।
हम्म।
गांधी और गॉडसे की फिल्म बनाते हैं, चलता है, जहां पर गॉडसे को आप हीरो बनाना चाहते हैं, वो वो जो प्रेजेंट करते हैं वो हम सब लोग एक्सेप्ट करें बगैर कोई अपनी जुबान खोले।
हम्म। हम्म।
ये सीधे तौर पर संविधान का जो के अंदर हमें अधिकार है, freedom of expression, freedom of speech, freedom of press, उसके ऊपर सीधी तरीके से आक्रमण है।
हम्म।
तो और अगर मोदी के ऊपर कोई किसी ने डॉक्यूमेंट्री बना दी तो पूरे सोशल मीडिया से, यूट्यूब से, और उसके ऊपर बैन लगा दिया गया कि अगर किसी ने उसको शेयर भी किया तो उसके खिलाफ आप कार्रवाई करेंगे। तो सीधे तौर पर ये हिटलर शाही वाले अंदाज के अंदर सरकार चला रहे हैं। मतलब इनको कोई दोषी ना कहे, लेकिन ये सबको जांच के कटघरे में खड़ा करना चाहते हैं। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, देश की जो जनता है और देश के जो वोटर हैं, आप इनको हल्के में मत आंकिए।
हम्म।
ये संविधान ने हम लोगों को अधिकार दिया है वोट का।
जी।
वोट को आप एक बार लोगों को बेवकूफ़ बना के ले सकते हैं, दो बार ले सकते हैं, छल कपट कर सकते हैं, अपना तंत्र लगाकर उनके ऊपर उनके ऊपर रोक लगा सकते हैं कि वोट ना डालें, लेकिन ये बहुत ज़्यादा देर चल नहीं सकता। हिटलर ने भी इसी तरीके से किया था।
जी।
जब हिटलर ने अपना तानाशाह तरीके से क्रूरता दिखाई थी अपने देश के लोगों के ऊपर, तो वहाँ पर वो बहुत दिन नहीं चली थी। और उसी तरीके से मेरा ऐसा मानना है कि नरेंद्र मोदी जिस अंदाज़ के अंदर सरकार चला रहे हैं, लोगों की ज़ुबान काट कर, गर्दन काट कर और लोगों के बिजनेस को और संविधान को ख़त्म करके जिस तरीके से सरकार चलाना चाहते हैं, ये बहुत दिन नहीं चलेगा। और जहाँ तक इलेक्शन का सवाल है, ये वोट लोग डालेंगे, लोगों का फैसला है। जो लोग लोगों को जिस दिन समझ में आ जाएगा उस दिन मुझे लगता नहीं कि इन्होंने अभी तक देश के अंदर बहुत कुछ बड़ा काम ऐसा किया है। बेचने के अलावा इन्होंने से पूछा जाए कि इन्होंने बनाया क्या है पिछले आठ सालों के अंदर।
हम्म।
और दूसरी चीज़, किसान एक साल से ज़्यादा धरने पर बैठे थे, तीन काले कानून उनके खिलाफ लेकर आए थे।
जी। हम्म।
किसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए? अडानी को।
हम्म।
अडानी को कैसे मालूम था कि सरकार ये तीन कानून लेकर आएगी, किसानों को बंदी बनाया जाएगा, गुलाम बनाया जाएगा, उनकी फसलों को गिरवी रखा जाएगा, उनके खेतों को गिरवी रखा जाएगा, लेकिन वो पहले से वहाँ पर अपने वेयर हाउसेज बनाने शुरू कर दिए थे उसने।
हम्म।
तो ये ये किस ये कौन रिपोर्ट दे रहा है, कौन जानकारी दे रहा है? तो मुझे ऐसा लगता है कि सरकार नरेंद्र मोदी नहीं चला रहे, अडानी और अंबानी चला रहे हैं। उनके हिसाब से कानून बनाए जा रहे हैं, उनके हिसाब से पूरी व्यवस्था बनाई जा रही है ताकि लूट खसोट मैक्सिमम की जा सके।
तो लिलोठिया साहब ने कहा कि लोगों को हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए। आप याद कीजिए जब देश आज़ाद होता है तो हमारी लिटरेसी रेट क्या थी? तीस परसेंट। लेकिन उन्होंने संसद में चुन के किसको भेजा? उस समय के एलीट लोग और जो एस क्वालिटी के लोग थे, सबसे ज़्यादा इंटेलेक्चुअल थे, सबसे ज़्यादा विजनरी थे, उन लोगों को संसद भेजा। और आज जब हमारी लिटरेसी रेट 80-85 परसेंट के आसपास है, तब हम किन लोगों को संसद चुन के भेज रहे हैं? इस बात पर विचार होने चाहिए और जनता को हल्के में नहीं लिया जाना चाहिए। बिजनेस अच्छा है, लेकिन सभी बिजनेस करें, बराबर बिजनेस में हिस्सेदारी हो तब अच्छा है, मोनोपोली अच्छी नहीं है। आपकी पूरी बातचीत के बारे में विचार क्या है कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। और लौटे जी, आपके समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
कैमरे के पीछे मेरे साथी अनूप के साथ HNP NEWS के लिए धारण की रिपोर्ट। धन्यवाद।